Hello everyone and welcome to my channel. Myself Dr. Tulika, oral and dental surgeon. तो आज मैं बात करने वाली हूँ दांत क्यों हिलते हैं। मतलब अगर टेक्निकल टर्म्स में बात करें तो Tooth Mobility क्या है, इसके कारण क्या हैं, और अगर आपके दांत मोबाइल हैं, आपके दांत हिल रहे हैं तो इसको हम किस तरह से मेंटेन कर सकते हैं या इसका Treatment हम लोग किस तरह से करा सकते हैं। अगर किसी व्यक्ति का दांत हिल रहा है तो उसे क्या-क्या प्रॉब्लम होती है। सबसे पहली बात है कि पेशेंट को डिस्कम्फर्ट फील होता रहता है, इसके साथ-साथ खाने में प्रॉब्लम होती है, बोलने में प्रॉब्लम होती है, पेशेंट को ये डर लगता है कि कहीं वो दांत निकल ना जाए। इसके साथ साथ कभी-कभी ब्लीडिंग की भी प्रॉब्लम देखी गई। दांत हिल रहे हैं, कितना हिल रहे हैं, इसका पता हम लोग कैसे लगाते हैं? तो हम डेंटिस्ट के लिए बेसिकली एक ग्रेडिंग सिस्टम होता है जिसके थ्रू हम लोग ये पता लगाते हैं कि दांत में मोबिलिटी है, मतलब वो दांत कितना हिल रहा है। ये ग्रेडिंग बेसिकली ज़ीरो से लेके तीन तक होता है। ज़ीरो में दांत बिल्कुल नहीं हिल रहा होता है। अगर वन ग्रेडिंग में देखा जाए तो दांत थोड़ा हिलता रहता है, हम लोग कह सकते हैं एक डायरेक्शन में। अगर ग्रेड टू की बात की जाए तो दांत हिलता है दोनों डायरेक्शन में और ग्रेड वन से थोड़ा ज़्यादा हिलता है। और अगर ग्रेड थ्री की बात की जाए तो दांत जो है चारों डायरेक्शन में हम लोग हिला सकते हैं। दांत के हिलने के कारण क्या हो सकते हैं? सो द मोस्ट कॉमन कारण जो है वो होता है पेरियोडोंटल डिजीज़ या आपके मसूड़े की बीमारी। अगर आपको मसूड़े की बीमारी है और आपके गम्स और दांतों के बीच में गंदगी हड्डी तक जा चुकी है तो वो आपके दांतों के सराउंडिंग हड्डी को कमज़ोर बनाती है, जिसके कारण से दांत हिलने लगते हैं। और जो दांत को जो हड्डी पकड़ कर रखता है या जो एपरेटस है पूरे दांत के अराउंड, मसूड़े, हड्डी जो भी है जो दांत को पकड़ के रखता है वो ढीले हो जाते हैं और अल्टीमेटली दांत हिलने लगता है। साथ साथ जिस पे, जिन पेशेंट्स में कैल्शियम की कमी देखी गई है उन पेशेंट में पाया गया है कि ऐसे पेशेंट्स में कैल्शियम कम होने के कारण उनके बोन जो हैं, दांतों के आसपास के बोन, ओवरऑल बोन कमज़ोर होते हैं, जिसके कारण से उनके दांत हिलते हैं। मोस्ट कॉमन एग्जांपल देना चाहूँगी जैसे कि ऑस्टियोपोरोसिस के केसेस में हम लोग देख सकते हैं, जिसमें कि हड्डियाँ बहुत कमज़ोर हो जाती हैं, जिसमें कि दांत हिल सकते हैं। महिला दांतों में यदि सड़न हो जाती है और वो सड़न आपके नसों तक पहुँचने के बाद दांत के जड़ों में पहुँच के अगर पस बना देती है तो दांत के आसपास की हड्डी उसके कारण से गलती है, जड़ के नीचे की हड्डी उसके कारण से गलती है, जिसके कारण से दांत हिल सकता है। किसी पेशेंट को ट्रॉमा हो जाए, अगर कोई पेशेंट गिर जाता है या किसी एक्सीडेंट के कारण या उसे चोट लग जाता है तो ऐसे कंडीशन में दांत हिल सकते हैं। साथ ही अगर आपको एडवांस डिजीज़ हैं, जैसे कि मैं अगर एडवांस डिजीज़ की बात करूँ तो आपके जॉ में अगर ट्यूमर है, अगर आपको ये नहीं पता है या आपके दांत अचानक से हिलने लग गए हैं तो आप अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाएँ। इसके साथ साथ एक बहुत ही मोस्ट कॉमन कंडीशन डिजीज़ होता है, वो है डायबिटीज़। अगर किसी पेशेंट को लॉन्ग टर्म तक अनकंट्रोल्ड डायबिटीज़ है तो ऐसे पेशेंट में भी दांत का हिलना देखा जा सकता है, क्योंकि ऐसे पेशेंट में गम्स के डिजीज़ या ओरल डिजीज़ बहुत ही ज़्यादा प्रोन हो जाते हैं ब्लड में हाई शुगर कंटेंट के कारण। बहुत ही कॉमन कंडीशन है जिसमें हम देखते हैं कि हमारा जो गम्स है वो दांत को धीरे धीरे छोड़कर नीचे की तरफ जा रहा है। इसे हम टेक्निकल टर्म्स में, मेडिकल टर्म्स में गम रेसेशन कहते हैं। तो ऐसे केसेस में अगर आपका गम्स स्लोली स्लोली नीचे की तरफ जा रहा है, अल्टीमेटली जो दांत को हड्डी जो पकड़ कर रखती है उस पर भी इफ़ेक्ट पड़ता है गम रेसेशन के कारण, और अल्टीमेटली आपका जो एपरेटस है जो दांत को पकड़ कर रखता है, टेक्निकल टर्म में जो हम बोलते हैं, जो टॉन्शियम है जो आपके दांतों को पकड़ कर रखता है, वो धीरे धीरे लूज़ होता है और जिसके कारण से दांत हिलने लग जाते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि इन सब का Treatment क्या है। तो अब जैसे हमने कारण बताया तो कारण के अकॉर्डिंग ही हमें Treatment करना है। जैसे कि अगर पेशेंट को पेरियोडोंटल डिजीज़ के कारण दांत हिल रहे हैं, अब दांत कितना हिल रहे हैं उसकी ग्रेडिंग के हिसाब से हम Treatment कर सकते हैं। ध्यान रखें, हम लोग दांत का हिलना रिवर्सिबल तभी तक कर सकते हैं जब तक उसकी ग्रेडिंग एडवांस स्टेजेस में नहीं गई है। अगर होगा तो इनिशियल स्टेजेस में दांत का हिलना Treatment के द्वारा बंद किया जा सकता है। इसके साथ अगर पेशेंट को गम रेसेशन है तो उसके लिए एक माइनर सर्जरी होती है जिसमें कि हम लोग गम ग्राफ्टिंग करते हैं या समटाइम विदाउट ग्राफ्टिंग के बिना ही उस गम्स को हम लोग उसके सराउंडिंग में मेंटेन। अगर पेशेंट को ट्रॉमा हो गया है, अगर चोट लग गई है, तो ऐसे केसेस में हम लोग को बेसिकली दांत को स्टेबल करना होता है और इस वक्त भी हमें ये देखना होता है कि स्टेबल करने के बाद कितने दिन तक दांत के आसपास कोई भी पैथोलॉजी, कोई भी बीमारी शुरू नहीं। अगर पेरियापाइकल एब्सेस मतलब दांत के जड़ों के नीचे जो पस बन गया है दांत के सड़न के कारण, उसके कारण दांत हिल रहा है, तो उसके लिए हम लोग रूट कैनाल Treatment कर सकते हैं। और रूट कैनाल Treatment के साथ साथ हम लोग दांत की प्रॉपर सफाई मेंटेन करते हैं ताकि वो दांत का, दांत के नीचे का पस जो है वो सूखे और वो दांत का हिलना बंद। किसी पेशेंट को ऑस्टियोपोरोसिस जैसी बीमारी है, मतलब बॉडी में कैल्शियम का कंटेंट कम है, तो ऐसे पेशेंट में हमें सिस्टमिक तौर पे उसका इलाज करना होता है। दांतों के का ध्यान रखने के साथ साथ उसको कैल्शियम सप्लीमेंट देने होते हैं। अगर पेशेंट का दांत बहुत ज़्यादा नहीं हिल रहा है तो कुछ केसेस में हम लोग दांतों को स्टेबलाइज़ करते हैं, उसको कुछ दिन के लिए स्टेबल करते हैं। तो इस प्रोसेस को हम लोग स्प्लिंटिंग करते हैं। बेसिकली दांत को फाइबर की मदद से या तार की मदद से एक दूसरे में, एक दूसरे स्टेबल दांत की मदद से जोड़ दिया जाता है ताकि जो हिलने वाला दांत है उसको थोड़ा सहारा मिले और इस तरह से वो स्टेबल हो पाए।
तो ये सारी बातें थी जो कि दांत के हिलने से रिलेटेड थी। आपको Tooth Mobility से रिलेटेड या आपके दांत से के हिलने से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछना है तो आप कमेंट सेक्शन में बिल्कुल कमेंट कर सकते हैं या आप मेरे Instagram- या फेसबुक अकाउंट में भी मैसेज कर सकते हैं। Hope you all like the video. Do like, share and subscribe.